Hello to all students, my name is Sumit Rana. आज हम लोग bsc 2nd year के जूलॉजी फर्स्ट पेपर में लेक्चर 4 लेकर आए हैं। जो 3 लेक्चर हम लोगों ने डाल दिए हैं, यानी 3 लेक्चर जो आपके अपलोड किए गए हैं, उसमें आप लोगों को, अ, chordata के general character, fundamental character, classification के बारे में वहाँ पर समझा दिया गया। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखे हैं तो आप लोग उसको पहले देख लीजिए, उसके बाद में लेक्चर 4 स्टार्ट कीजिएगा, तब आपको यहाँ पर अच्छे से समझ में आएगा, जिसमें हम लोग balanoglossus के बारे में डिस्कस करेंगे। ठीक है। अच्छा, एक बात आपसे कहना चाहता हूँ, अगर आप लोग पहली बार मेरे वीडियोस को देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने फ्रेंडों तक, जिससे आपका और उनका दोनों का फ़ायदा हो सके। ठीक है, चलिए हम लोग लेक्चर 4 यहाँ पर देखने वाले हैं। लेक्चर 4 में हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर जो balanoglossus है उसके क्लासिफिकेशन, उसके जनरल कैरेक्टर, उसके हैबिट हैबिटेट और उसके एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी और इंटरनल स्ट्रक्चर के बारे में डिस्कस करेंगे। क्लियर? तो यहाँ पर देखिए balanoglossus लिखा हुआ है। इस balanoglossus को हम लोग टंग वॉर्म या एकॉर्न वॉर्म भी कहते हैं। टंग वॉर्म या एकॉर्न वॉर्म कहते हैं। टंग वॉर्म, एकॉर्न वॉर्म क्यों कहते हैं? क्योंकि भैया देखिए जो balanoglossus होता है इसमें तीन, अगर हम इसकी बॉडी की बात करें तो इसकी बॉडी में तीन भाग होते हैं, तीन भाग होते हैं जिसको हम लोग, अ, प्रोबोस्किस, ट्रंक और कॉलर बोलते हैं। ठीक है, तो जो प्रोबोस्किस होता है ये प्रोबोस्किस एकदम टंग लाइक स्ट्रक्चर दिखाई देता है, that means हल्का सा बिल्कुल टंग की तरह से ही होता है इसका। ठीक है, प्रोबोस्किस, इसी कारण इसको हम लोग टंग वॉर्म या एकॉर्न वॉर्म कहते हैं। अब देखिए इसके क्लासिफिकेशन के बारे में अगर डिस्कस करें तो इसका क्लासिफिकेशन इंपॉर्टेंट है, जो कि 2 या 3 नंबर में आपका एग्जाम में पूछा जाता है। तो बड़ा सिंपल है, आप लोगों ने जो जनरल करेक्टर अभी पीछे हमने पढ़ाया उसमें क्लासिफिकेशन आपको जो समझाया है उससे रिलेटेड है, आप बिल्कुल याद कर सकते हैं और आपको याद हो गया होगा। अगर मैं आपसे कहूँ कि भैया जो balanoglossus है उसको कहाँ रखा गया है, इसका फाइलम क्या है, तो आप कहेंगे सर इसका फाइलम chordata है। ठीक, अगर मैं कहूँ कि इसे किस ग्रुप में रखा गया है, तो आप कहेंगे सर balanoglossus को हम लोगों ने प्रोटोकॉर्डेटा में देखा था। कहाँ देखा था? प्रोटोकॉर्डेटा में। That means हमें मालूम है जो chordata है उसको दो ग्रुप में डिवाइड किया गया था, जिसमें पहला ग्रुप कौन सा था? प्रोटोकॉर्डेटा। इसी प्रोटोकॉर्डेटा में balanoglossus को रखा गया है। अब कहाँ रखा गया है, इसके सब फाइलम की अगर हम लोग बात करें तो ये हेमिकॉर्डेटा में आता है। कहाँ आता है? हेमिकॉर्डेटा में। जो ग्रुप प्रोटोकॉर्डेटा है उस ग्रुप में 3 सब फाइलम को डिवाइड किया गया था। ठीक है, जिसमें से पहला सब फाइलम हम लोगों ने देखा था हेमिकॉर्डेटा, और आपको मैंने वहां बताया भी था कि हेमिकॉर्डेटा को आज की डेट में हम लोग कॉर्डेट में नहीं रखते हैं। क्यों नहीं रखते हैं? क्योंकि इसके अंदर नोटोकॉर्ड नहीं पाई जाती है। पहले साइंटिस्ट जानते थे कि इसमें नोटोकॉर्ड पाई जाती है, लेकिन अब नहीं पाई जाती है। इसको जानने के लिए आप प्रीवियस लेक्चर को देखें, तब आपको समझ में आएगा। देखिए इसके क्लास की अगर हम लोग बात करें तो क्लास जो इसका हो जाएगा वो हो जाएगा एंटेरोपन्यूस्टा, क्योंकि आपको मालूम है हेमिकॉर्डेटा that means सब फाइलम हेमिकॉर्डेटा में दो क्लॉसेस को रखा गया था, जिसमें पहली क्लॉस रखी गई थी एंटेरोपन्यूस्टा, और इसी एंटेरोपन्यूस्टा में balanoglossus आता है, और इसकी जो फैमिली है वो फैमिली है वो कहलाएगी टाइकोडेरिडी। क्या कहलाएगी? टाइकोडेरिडी। और जो जीनस हो जाएगा वो हमारा हो जाएगा balanoglossus, क्योंकि हम इसके बारे में ही पढ़ रहे हैं। और इसकी स्पीसीज बहुत सारी हैं, पूरे विश्व में 20 स्पीसीज पाई जाती है, तो सर्वाधिक रूप से स्पीसीज पाई जा रही है उसी के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। और जो सबसे अधिक रूप से स्पीसीज पाई जाती है उसको हम लोग बोलते हैं balanoglossus ऑस्ट्रेलियंसिस, balanoglossus ऑस्ट्रेलियंसिस। ठीक है, तो ये थोड़े से कुछ पॉइंट्स हैं जो कि आपको याद ही रखने और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी इनसे बनते हैं। चलिए देखिए इसके कुछ जनरल फीचर देख लेते हैं। जनरल फीचर बोले तो balanoglossus के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ पर लिखा है balanoglossus सब फाइलम हेमिकॉर्डेटा में पाया जाने वाला मेन जीनस होता है। ठीक है, यानी कि मुख्य जीनस जो है हेमिकॉर्डेटा में पाया जाने वाला वो कौन है? balanoglossus ही है। चलिए इसकी अब तक 20 स्पीसीज पूरे विश्व में खोजी गई हैं, that means whole world में, पूरे विश्व में अभी तक 20 स्पीसीज को खोजा गया है, जिसमें से balanoglossus, अभी मैंने बताया, जिसमें से balanoglossus ऑस्ट्रेलियंसिस अत्यधिक सामान्य रूप से पाई जाने वाली स्पीसीज मानी जाती है या है, क्योंकि आपको ये पूरे विश्व में हर जगह मिलेगी। देखिए यहाँ पर लिखा है नई लाइन से balanoglossus की बॉडी के एंटीरियर एंड, that means इसका जो एंटीरियर एंड होता है उसको, that means अग्र सिरा जो होता है उसे हम लोग प्रोबोसिस कहते हैं। एंटीरियर एंड की शेप के कारण, यानी कि जो इसका आकार है, और आकार कैसा है, टंग शेप है, इसीलिए इसको टंग वॉर्म कहते हैं। शेप के कारण इसे सामान्यतः that means normally tongue worm या एकॉर्न वॉर्म कहते हैं। अच्छा बेटा, यहाँ पर मैंने जो, ये जो कुछ पॉइंट्स लिखे हैं ये थोड़े शॉर्ट में लिखे हैं। शॉर्ट बोले तो यहाँ पर मैंने पूरा हिंदी का टर्म्स नहीं लिखा है। क्यों? क्योंकि आपको पता है कि आप अपने आप ही थोड़ी सी थ्योरी यहाँ पर बना करके लिखें। मैं यहाँ पर पूरा समझा दूंगा, और अगर आप नहीं भी लिख पा रहे हैं तो आप मुझे सुनते जाइए और कॉपी पेन लीजिए, नोट करते जाइए, ठीक है, जिससे आपको काफ़ी बेनिफिट होने वाला, आपकी थ्योरी भी तैयार हो जाएगी और आपको समझ में भी आ जाएगा। हम लोग इसके हैबिट हैबिटेट के बारे में देखते हैं। किसके बारे में देखते हैं? हैबिट हैबिटेट के बारे में देखते हैं। इसका स्वभाव और वासस्थान क्या है। तो देखिए जो balanoglossus है ये सामान्यतः मैराइन that means समुद्री जलों में, ट्यूबिकोलस और बरोइंग हेमिकॉर्डेट होता है। मैराइन, ट्यूबिकोलस, बरोइंग हेमिकॉर्डेट होता है, that means ये बरो बना करके रहता है, रहने वाला हेमिकॉर्डेट होता है, जो सामान्यतः कम गहरे जल में, यानी कि जो सामान्यतः जहां पर उथला हुआ जल होगा वहां पर सॉइल में ये बरो फॉर्मेट करता है, यानी कि वहीं पर क्या है, ये सॉइल के अंदर बरो का फॉर्मेशन करके वहीं पर रहता है, ठीक है। तो जो सामान्यतः कम गहरे वाटर में और सॉइल में, कम गहरे वाटर में सॉइल के अंदर बरो फॉर्मेट करके रहता है।
इसकी बरो, that means इसकी जो, अ, बरो है, ठीक है, वो यू आकार की, इसकी बरो यू आकार की होती है, जो कि 50 से 75 सेंटीमीटर गहरी, जो कि 50 से 75 सेंटीमीटर गहरी एवं दोनों सिरों पर खुली होती है। अब आपको मालूम है कि जिसकी, अ, जो बरो है वो यू शेप है, जो कि इस तरीके की होगी, और इसकी बरो जो है वो दोनों एंड्स पर खुली होगी। ये इसका एंटीरियर बोला जाएगा, ये पोस्टीरियर एंड बोला जाएगा। तो एंटीरियर एंड और पोस्टीरियर एंड दोनों एंड क्या होते हैं, खुले होते हैं, ओपन होते हैं। तो यहीं पे लिखा हुआ है 50 से 75 सेंटीमीटर गहरी होगी, ठीक है, डेप्थ में रहेगी, और इसके जो दोनों सिरे होंगे वो दोनों सिरे ओपन होंगे, ठीक है, जो एक दूसरे से, जो एक दूसरे से 10 से 25 सेंटीमीटर दूरी पर होते हैं। तो ये जो बरो है, इस एक बरो की जो दो एंड हैं, ये एंड और ये एंड, that means posterior और एंटीरियर जो एंड है, ये कितना सेंटीमीटर दूरी पर है, 10 से 25 सेंटीमीटर दूरी पर होते हैं, ठीक है। नलन से देखिए यहां पर लिखा है यह प्रोबोस्किस की सहायता से सॉइल में, that means balanoglossus जो होता है वो सॉइल के अंदर प्रोबोसिस की सहायता से, that means proboscis को हिंदी में कहते हैं सूंड, सूंड की सहायता से सॉइल में एक नए बरो का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। यानी कि ये अपने रहने के लिए प्रोबोसिस की सहायता से ही क्या करेगा, सॉइल के अंदर बरो का फॉर्मेशन करता है, बिल का बिल बनाता है। देखिए इसकी बॉडी से सेक्रीट, यानी कि balanoglossus की जो बॉडी है इसकी बॉडी से कुछ म्यूकस सेक्रीट होता है, ठीक है। तो यही लिखा है यहाँ पर, इसकी बॉडी से स्रावित म्यूकस, ठीक है ना, म्यूकस बरो की सरफेस पर, यानी कि जो बरो है उसकी सरफेस को इस स्मूथ और रिच बनाता है। कैसा बनाता है, स्मूथ, चिकना और खुरदुरा बनाता है, ठीक है। तो ये इसका हो गया हैबिट और हैबिटेट। अब हम लोग देखेंगे इसके एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी के बारे में। चलिए एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी देख लेते हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इस पे भी क्वेश्चन आते हैं। तो देखिए एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी में, that means बाह्य आकारिकी में सबसे पहले जो हम लोगों को इसका पॉइंट पढ़ना है वो है शेप, साइज एंड कलर। इसका शेप क्या है, इसका साइज क्या है और इसका कलर क्या है, ये सब हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो देखिए जो balanoglossus होता है ये सामान्यतः 10 से 15 सेंटीमीटर लंबा, ठीक है ना, इसका साइज क्या हो गया, balanoglossus सामान्य रूप से दस, 10 से 15 centimetre long comma soft and cylindrical shape, long comma soft and cylinder, soft मतलब मुलायम, सिलेंडर का मतलब बेलनाकार आकार का होता है, ठीक है, बेलनाकार आकार का होता है। इसकी बॉडी सरफेस पर, इसकी पूरी बॉडी सरफेस पर सीलिया का सिमिलर डिस्ट्रीब्यूशन अरेंज रहता है। That means इसकी जो पूरी बॉडी है उसकी सरफेस पर छोटे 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 सीलिया पाए जाएंगे, पूरी बॉडी पर सीलिया क्या रहेंगे, अरेंज रहते हैं। एक्सटर्नली दैट मीन्स बाहर रूप से balanoglossus के शरीर में बाहर रूप से एक्सोस्केलेटन, दैट मीन्स एक्सोस्केलेटन कहने का मतलब मैंने आपको बताया था स्किन, फेदर, नेल्स, हॉर्न, इन सब के बारे में, तो वो एक्सोस्केलेटन यहाँ पर, और अपेंडेजेस, जो अपेंडेजेस होंगे, अपेंडेजेस टू पेयर्स होते हैं लाइक हैंड और हाँ लेग, ठीक है ना। तो यहाँ पर जो, जो एक्सटर्नली इनकी बॉडी जो होगी उस पर एक्सोस्केलेटन और अपेंडेजेस एब्सेंट होते हैं, ठीक है ना। क्या होते हैं? एब्सेंट होते हैं, नहीं पाए जाते हैं, ये बिल्कुल स्मूथ होता है, चिकना एकदम सॉफ्ट, ठीक। चलिए, balanoglossus के शरीर में तीन भाग पाए जाते हैं, या balanoglossus के शरीर को तीन भाग में डिवाइड किया जा सकता है, जिसमें हम इसको बोलेंगे प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक। यानी कि जो इसका तीन भाग में जो इसको डिवाइड किया गया है balanoglossus की बॉडी को, उसमें तीन भाग कौन कौन से हैं? प्रोबोसिस है, कॉलर है और ट्रंक है, ठीक है ना। तीन भाग में डिवाइड किया गया है। लेकिन आप जब इसका स्ट्रक्चर देखेंगे, ठीक है, एक्सटर्नली जब इसका स्ट्रक्चर देखेंगे तो उसकी बॉडी पर किसी भी प्रकार का सेगमेंट नहीं होगा। तो आप यहां पर इस तरीके से लिख सकते हैं कि balanoglossus के शरीर को तीन भाग में विभाजित किया गया है, जिसे प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक कहते हैं, लेकिन इनके शरीर में किसी भी प्रकार के सेगमेंट नहीं पाए जाते हैं। दैट मीन्स ये अनसेगमेंटेड होते हैं, दैट मीन्स इसमें सेगमेंट एब्सेंट होते हैं, बात एक ही है मीन्स, ठीक है। तो इस तरीके से हमने देख लिया इसका शेप, साइज एंड कलर। चलिए हम लोग आगे देखते हैं। आगे हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर मैंने ये डायग्राम बनाया हुआ है जो कि है एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी ऑफ balanoglossus, यानी कि जो balanoglossus का एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी है, यानी बाहर रूप से जो balanoglossus है वो किस तरीके से दिखेगा, वो स्ट्रक्चर मैंने यहाँ पर बनाया। अच्छा, ए पॉइंट हम लोगों ने देख लिया था जिसमें हम लोगों ने साइज, शेप और कलर देखा था। इसका सेकेंड जो पॉइंट है वो है प्रोबोसिस और थर्ड है ट्रंक। देखिए प्रोबोसिस और ट्रंक यानी कि सूंड और धड़ और इसके बीच वाला जो कॉलर है, इसका कोई ज़्यादा रीजन, इसका कोई मतलब होता नहीं, तो इसलिए मैंने यहाँ पर उसको इंक्लूड नहीं किया। तो प्रोबोसिस और ट्रंक के बारे में यहाँ पर समझना है। अच्छा बच्चों, यहाँ पर थोड़ा सा मैं मॉडिफिकेशन कर रहा हूँ क्लासरूम में कि यहाँ पर जो है ना कि मैंने डायग्राम बना दिया है। अब प्रोबोसिस और ट्रंक के बारे में मैं आपको थ्योरी बोल दूंगा, आप फटाफट लिख लीजिए और थ्योरी के साथ साथ हम लोग डायग्राम को भी समझते हुए चलेंगे, जिससे काफ़ी कुछ हेल्प मिलने वाली है और जो फीलिंग है वो बिल्कुल क्लासरूम के जैसे आने वाली है, ठीक है। तो बिल्कुल ये समझिए कि आप क्लासरूम में बैठे हैं और आप लोग हेडिंग डाल दीजिए प्रोबोसिस, बी हेडिंग है, और इसमें लिखना शुरू कीजिए। balanoglossus की बॉडी का एंटीरियर पार्ट प्रोबोसिस के फॉर्म में होता है, जो कि अंदर से small comma conical and club shape होता है। अब आप कहेंगे सर क्लासरूम वाली फीलिंग तो आ रही है, लेकिन आप इतना तेज क्यों बोल रहे हैं? तो भाई साहब आपके पास में टेक्निक है, पॉज कर लीजिए, लिख लीजिए, फिर पॉज ऑन कीजिए और लिखना शुरू कीजिए, ठीक है। तो इस तरीके से जल्दी बढ़ेगा। तो क्या लिखा, कॉनिकल एंड क्लब शेप होता है, जो कि अंदर से हालो स्ट्रक्चर, अंदर से जो इसका होगा वो एक हालो खाली, ठीक है, संरचना के रूप में होती है। लाइन से लिखिए, प्रोबोसिस के अंदर स्थित कैविटी, यानी कि इसके अंदर जो एक कैविटी पाई जाएगी उसकी बात कर रहे हैं। प्रोबोसिस के अंदर स्थित कैविटी एक प्रोबोसिस पोर की सहायता से बाहर की ओर खुलती है, जो प्रोबोसिस के बेस पर स्थित होती है, यानी कि इसके आधार पर कहीं ना कहीं पर स्थित होगी, कहीं ना कहीं पर, हाँ बिल्कुल स्थित होती है। प्रोबोसिस के बेस के पास यू शेप्ड कॉमा सिलिएटेड डिप्रेशन होता है, यानी कि यहां पर एक डिप्रेशन पाया जाएगा, जो माउथ से या जो माउथ में इंटर करने वाले फूड और वाटर, यानी कि जो माउथ में जब ये, अ, फीडिंग, फूड फीडिंग करेगा उस समय फूड, अ, इंटर करने वाले फूड एंड वाटर को टेस्ट करता है, यानी कि उसका ये स्वाद पता करता है कैसा है, ठीक है, तथा वाटर के मूवमेंट को कंट्रोल करता है। ये किसका फंक्शन हो गया, ये बात हो गई किसकी, प्रोबोसिस की। तो प्रोबोसिस में क्या-क्या होता है वो हम लोगों ने देख लिया। अब हम लोग इसका देखते हैं ट्रंक। तो सी हेडिंग डाल दीजिए ट्रंक। ट्रंक के बारे में थोड़ा सा लिख लीजिए, थोड़ा सा काफी लिखना है इसमें, ठीक है, तो काफी इंपॉर्टेंट है। तो लिखिए, balanoglossus की बॉडी का पोस्टीरियर एंड ट्रंक कहलाता है, जो सामान्यतः लार्ज व फ्लैट होता है, बड़ा होगा और चपटा होता है, ठीक है। इसके एंटीरियर एंड की ओर लेटरल साइड, यानी कि जो इसका एंटीरियर एंड होता है, एक दो तीन, इसको तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। इसका तीसरा जो तीन पार्ट होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं, ये पूरा ट्रंक कहलाता है। जो पहला भाग होता है उसको हम लोग बोलेंगे ब्रांकियोजेनाइटल रीजन, दूसरा होगा हिपैटिक रीजन और तीसरा होगा कॉडल रीजन। जो ब्रांकियोजेनाइटल रीजन होता है ना बेटा, ये इसका फ्लैटेड होता है, चपटा और पंख के नुमा दिखाई देता है, विंग्स लाइक दिखाई देता है। तो वही यहां पर लिखा हुआ है कि इसके एंटीरियर एंड की ओर, एंटीरियर एंड की ओर लेटरल साइड, इसके जो लेटरल साइड है वो कैसे हैं, चपटे हैं। इसके एंटीरियर एंड की ओर लेटरल साइड चपटा है। क्लियर? एंटीरियर एंड की ओर लेटरल साइड, अ, कैसे हैं, चपटे पंख के सिमिलर दिखते हैं, ठीक है, जिन्हें जेनाइटल विंग्स कहते हैं। जिन्हें क्या कहते हैं, जेनाइटल विंग्स कहते हैं। That means ये जो चपटा हुआ रीजन है इसको हम लोग बोलेंगे जेनाइटल, जेनाइटल विंग्स। क्लियर? चलिए लाइन से देखिए लिखा हुआ है, पूरे ट्रंक को तीन भाग में डिवाइड किया जा सकता है, जिन्हें ब्रांकियल रीजन, मैंने कहा जिन्हें ब्रांकियल रीजन, हेपेटिक रीजन और कॉडल रीजन कहते हैं। लाइन से देखिए लिखा है, इसमें से ब्रांकियल रीजन फ्लैट विंग्स के similar, that means branchial region जो होगा वो फ्लैट, चपटा और पंख के आकार का सिमिलर या समान होता है, जिसकी सरफेस पर गोनेड अरेंज रहते हैं, यानी कि इसकी जो सरफेस है इस पर क्या पाया जा रहा है, ये गोनेड रीजन पाया जा रहा है, जिसको हम लोग जेनिटल विंग्स भी कह रहे हैं। That means इसकी सरफेस पर क्या पाया जा रहा है बेटा, गोनेड्स पाए जा रहे हैं, इसकी सरफेस पर गोनेड्स अरेंज रहते हैं। इसी कारण यह भाग, इसी कारण यह भाग जेनाइटल विंग्स कहलाता है। क्या कहलाता है, जेनाइटल विंग्स कहलाता है। इसी कारण यह भाग जेनाइटल विंग्स कहलाता है। इस भाग में गिल स्लिट, ये देखिए गिल्स पोर हम बोल सकते हैं, ये जो गिल स्लिट है, ये जो यहां पर स्लिट का मतलब दरार, इस भाग में, इसी भाग में गिल स्लिट की दो पंक्ति, दो रीजन या दो रो, ठीक है, दो पंक्तियां अरेंज रहती हैं, जिनकी संख्या balanoglossus की एज के साथ ग्रोथ करती है। यानी कि जो इनकी संख्या है वो balanoglossus का जो एज है, कितना एज हो गया उसके डिपेंडेंट पर क्या करता है, ग्रोथ करता रहता है, ठीक है। नैलन से देखिए यहाँ पर लिखा है ट्रंक का मिडिल पार्ट हिपैटिक रीजन कहलाता है, यानी कि ये जो पार्ट है ये क्या कहलाता है, हिपैटिक रीजन कहलाता है, जिसकी सरफेस पर oval rounded external growth arrange रहती है, जिसकी सरफेस पर ओवल राउंडेड, ये देखिए ओवल है और कैसी है, राउंडेड है, और ये क्या है, एक्सटर्नल ग्रोथ है, oval rounded external, external, external growth होती है, oval rounded external growth arrange रहती है, जिन्हें हिपैटिक सीका। अब देखिए इसके ऊपर जो ओवल राउंडेड एक्सटर्नल ग्रोथ है, इनके अंदर, जिनके अंदर ग्रोथ अरेंज रहती है, जिनके अंदर हिपैटिक सीका अरेंज रहते हैं, ठीक है। अब देखिए नई लाइन से लिखा है कि ट्रंक का पोस्टीरियर पार्ट, यानी कि ये जो पोस्टीरियर पार्ट है ये क्या कहलाता है, कॉडल रीजन कहलाता है। तो नई लाइन से लिखिएगा, ट्रंक का पोस्टीरियर पार्ट कॉडल रीजन कहलाता है, जो सिमिलर डायमीटर का होता है, यानी कि एक ही जैसा होता है, सिमिलर डायमीटर का होता है, जो कि सिमिलर डायमीटर का होता है, और एक टेल के रूप में, एक पुच्छ के रूप में, कॉडल मतलब क्या होता है, कॉडल रीजन कहने के मतलब हो गया पूंछ, एक टेल के रूप में, यानी कि जो रीजन है ये क्या कहलाएगा, टेल कहलाएगा, एक टेल के रूप में अरेंज रहता है, ठीक है। जिसके एंड पर, जिसके एंड पर क्या होगा, एनस होगा, जिसके एंड पर एनस ओपनिंग होती है, ठीक है। नई लाइन से लिख लीजिए, balanoglossus की पूरे शरीर एक्सटर्नल, एक्सटर्नल फॉर्म से, that means balanoglossus की, इसमें इंग्लिश में लिखा हुआ, मैं हिंदी में ट्रांसलेट कर रहा हूं। नई लाइन से लिखिए, balanoglossus की होल बॉडी यानी कि पूरा शरीर एक्सटर्नली फॉर्म से, that means externally form यानी कि पूरी बॉडी जो है वो बाह्य रूप से, बाह्य रूप से म्यूसिलेज एंड सैंड के द्वारा, यानी कि म्यूसिलेज और जो सैंड मतलब रेत के जो पार्टिकल हैं उनके द्वारा बनी लेयर, उनके द्वारा बनी लेयर या बरो बिल के अंदर रहती है, जिस कारण इसे ट्यूबिकुलस कहते हैं। हेमिकॉर्डेट सब फाइलम के अंतर्गत या प्रोटोकॉर्डेट हम ग्रुप ही कह देते हैं। प्रोटोकॉर्डेट ग्रुप में क्या है कि जितने भी ऑर्गेनिज्म आते हैं उनकी जो बॉडी है, उनकी जो बॉडी है वो कैसी है, ट्यूबिकुलस है। That means ये बिल के अंदर रहते हैं, इसीलिए इनको क्या बोलते हैं, ट्यूबिकुलस कहते हैं। सो I hope आप लोगों को ये लेक्चर समझ में आया होगा और जो इसकी थ्योरी मैंने बोली है अगर आपको समझ में नहीं आ रही तो बार बार रिपीट करके आप देख लीजिए, इसको नोट कर लीजिए, तब ज़्यादा समझ में आएगा। और आपको इस तरीके से एक नोट्स प्रोवाइड हो गया, इस पर एक लॉन्ग आंसर बनता है balanoglossus के एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी पर, तो वो आपका तैयार हो गया। अब जो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर लेकर के आएंगे उसमें इंटरनल स्ट्रक्चर रहेगा और इंटरनल मॉर्फोलॉजी के बारे में होगा और उसमें कुछ सिस्टम्स के बारे में हमको पढ़ना है, जैसे कि डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, ठीक है, एक्सक्रीटरी सिस्टम हो गया, इनके बारे में वहाँ पर रेस्पिरेटरी सिस्टम हो गया, इनके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे balanoglossus की नेक्स्ट CLASSES में। Thanks a lot.